दोस्तो आज के इस वीडियो में हम Realme UI के एक ऐसे फीचर्स के बारे में बात करने वाले हैं जो की बहुत ही ज़ादा important है और दोस्तो जिस फीचर्स के बारे में हम बात करने वाले हैं ये फीचर्स जो है काफी सारे लोगों को पता भी नहीं है और हला कि दोस्तो आभी Realme UI का software जो है वो अभी काफी सारे Realme के device में आया भी नहीं है चलिए दोस्तो आज के इस वीडियो में हम जिस फीचर्स के बारे में बात करने वाले हैं वो है Mac address और दोस्तो Mac address के अंदर भी random Mac address के बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं और इसके बारे में मैं आपको थोड़ी थोड़ी details में बताऊंगा और इस features को हम किस तरह से use कर सकते हैं मैं आपको ये भी बताऊंगा तो चलिए दोस्तो अब finally वीडियो को शुरू करते हैं तो जैसा कि दोस्तो आप यहां ध्यान से देखें मेरे पास ये Realme 3 Pro है और मेरे Realme 3 Pro के अंदर Realme UI का update मुझे काफी पहले मिल चुका था और दोस्तो Realme UI के update को install करने के बाद मुझे एक काफी कमाल का features देखने को मिला अपने Realme 3 Pro के अंदर तो चलिए दोस्तो इसके लिए हम चलते हैं फॉन की settings में और फॉन की settings में आने के बाद आपको simply करना क्या है आपको आना है Wi-Fi के अंदर चलिए हम Wi-Fi के अंदर चलते हैं और दोस्तो जैसी आप Wi-Fi के अंदर आते हैं तो Wi-Fi के अंदर आने के बाद आपको simply करना क्या है अपने phone को किसी भी दूसरे device से connect करना है जैसा कि for example के लिए मैंने Realme 3 Pro को अपने Samsung Galaxy A6 Plus से connect किया हुआ है और जैसा कि आप देखें यहां connected भी लिखा हुआ आ रहा है जैसी दोस्तो आप इस पर click करते हैं जो कि जिस device से आपने phone को connect किया है अगर आप उस device पर connect करते हैं तो connect करने के बाद यहां आपको काफी सारे features देखने को मिलेंगे जिसमें से दोस्तो यहां आपको एक option मिलेगा privacy के नाम से चलिए हम इस पर click करके देखते हैं तो दोस्तो यहां आपको दो option देखने को मिलते हैं एक random mac address और एक device mac address आपके phone के अंदर device mac address जो है यह select होगा एंड जैसी दोस्तो अगर आप इसको select करते हैं तो यहां आपको कुछ permissions वगेरा मांगेगा तो आप उनको permissions को allow कर दीजिए लेकिन दोस्तो जिस features के बारे में हम बात करने वाले हैं जो कि realme UI की software को install करने के बाद हमें मिला है वो है दोस्तो random mac address तो दोस्तो यहां privacy के अंदर जो आपको random mac address देखने को मिलता है अगर आप इसको select कर लेते हैं तो इसे select करने के बाद आपके phone के अंदर एक अलग level की power मिल जाएगी आपके phone को चलिए मैं आपको details में थोड़ा सा बता देता हूं कि यह mac address होता है यह क्या होता है तो दोस्तो अगर इसकी full form की बात की जाए तो इसकी full form होती है media access control address चलिए इसके बारे बेवी मैं आपको थोड़ा सा और details में बता देता हूं तो दोस्तो जब भी आप किसी phone को purchase करते हैं चाहें वो phone हो या कोई भी laptop हो या कोई भी other device हो तो दोस्तो हर एक device का एक address होता है जो की mac address होता है अब दोस्तो इसका फाइदा क्या होता है अगर आप यहाँ Wi-Fi के अंदर आके अगर privacy के अंदर random mac address को select कर लेते हैं तो इसका फाइदा दोस्तो यह होता है कि suppose करिए अगर आ करने के बाद आप उसके इंटरनेट को एकसेस नहीं कर सकते हाला कि आप उसका पासवर्ड आपको पता है उसके बाद भी आप उसको एकसेस नहीं कर सकते उसके इंटरनेट को अगर दोस्तो आपने उसके वाइफाई से अपने फॉन को तो आप internet को connect नहीं कर सकते हैं, यानि कि internet यूज नहीं कर सकते हैं, तो दोस्तों यह जो होता है, यह Mac address की वज़े से होता है, क्यूंकि सामने वाले ने आपके phone का Mac address डालके, आपके phone को blacklist में डाल दिया है, तो दोस्तों यह होता है Mac address, अब दोस्तों इस features को जो कि हमें realme UI के देखने को मिलता है, random Mac address, इसका फाइदा यह होगा, कि अगर आप इस features को यहां से select कर लेते हैं, तो select करने के बाद, आपके phone का Mac address होगा, वो randomly change होता रहेगा, अब इससे फाइदा यह होगा, कि अगर सामने वाले ने आपके phone के Mac address को डालके, आपके phone को block कर दिया है, और अगर आपके phone के Mac address को change कर सकते हैं, इसका मतलब दोस्तों यह है कि अगर आप इस function को यहां कि random Mac address को choose कर लेते हैं, तो आपके phone का Mac address होगा, वो automatically change होता रहेगा, जिससे कि सामने वाला आपके phone को block नहीं कर सकता, अगर उसने एक address को block कर वी दिया, तो यहां तुरंत आपके phone क जो दूसरा address है, वो generate हो जाएगा, जिससे कि आप सामने वाले की permission के बना भी आप उसके internet को use कर सकते हैं, फिर दोस्तों मैं आपको इसके बारे में और भी ज्यादा details में बता सकता हूं, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, कि आगर आप इस तरह की video देखना चाहते ह है, खेर दोस्तों फिलाल इस video में सिर्फ इतना ही था, और मुझे उम्मीद है कि आपको ये video पसंद आया होगा, अगर आपको ये video पसंद आया है, तो प्लीज आफ इस video को like कीजे, share कीजे, और साथी साथ channel को subscribe करना, बिल्कूल नभूना तो चलिए, फिलाल इस video को finish करते है और मिलते हैं ऐसी एक और मज़िदार video के साथ